हेलो व्यूअर्स, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे, ठीक ठाक होंगे। आज मैं आपके साथ बहुत ही टेस्टी रेसिपी शेयर करने वाली हूँ। Chicken Bread Patties बहुत टेस्टी बनती है और बनाना भी बहुत आसान है। शाम की चाय के साथ खाएं, बहुत मज़ा आएगा आपको। बच्चों बड़ों सबको बहुत पसंद आएगी। तो चलें बनाना स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर मैंने चिकन का कीमा ले लिया है तीन पाव, और इसमें हरा धनिया जाएगा बारीक चॉप किया हुआ हाफ कप, और थ्री टेबलस्पून हरी प्याज ऐड करेंगे बारीक चॉप की हुई। और अब इसमें ऐड करेंगे सॉल्ट टू टीस्पून, धनिया पाउडर ऐड करेंगे वन टीस्पून, चाट मसाला वन टीस्पून, लाल मिर्च का पाउडर वन टीस्पून, कुटी हुई लाल मिर्च हाफ टी स्पून, गरम मसाला हाफ टी स्पून। इन सब चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। तो ये देखें, इसको मैंने अच्छी तरह से मिक्स कर लिया था। और अब इसके हम बना लेंगे कबाब। और इसके ऊपर मैंने वन टीस्पून ऑयल डाल दिया था, ठीक है, ताकि ये हाथों के साथ चिपके नहीं। इसमें कोई अंडा कुछ भी ऐड नहीं किया मैंने। और इस तरह से इसकी मैंने एक बॉल बना ली है और इसको हम हाथों में रख के और प्रेस करेंगे और छोटा सा एक कबाब बना लेंगे। सारे हमने इसी तरह से बनाने हैं। तो यहाँ पे मैंने हाफ कप ऑयल ऐड किया है पैन में। ये अच्छी तरह से गर्म हो गया। अब इसमें ऐड कर देंगे एक एक करके कबाब और इनको अच्छी तरह से फ्राई कर लेंगे। और फ्लेम यहाँ पर हमने मीडियम रखना है, ठीक है, ताकि अच्छी तरह अंदर तक कुक हो जाए। तो अब इनकी साइड चेंज कर लेते हैं ताकि दोनों साइडों से अच्छा सा इनका गोल्डन कलर आ जाए।
तो ये देखें कबाब अच्छी तरह से कुक हो गए हैं, कलर भी बहुत ही अच्छा सा गोल्डन आ गया है। तकरीबन 10 मिनट लगे हैं और ये दोनों साइडों से अच्छी तरह से फ्राई हो गए हैं। अब हम एक एक करके इन्हें निकाल लेंगे। कबाब जितने अच्छी तरह से अंदर से कुक होंगे उतना ही टेस्ट अच्छा आता है। तो मैं सारे कबाब निकाल लेती हूँ, उसके बाद हम अगले स्टेप की तरफ चलते हैं। तो ये देखिए यहाँ पर मैंने ब्रेड के चंद स्लाइसेस ले लिए हैं और ये एक छोटा सा बाउल, और बाउल को हमने रख देना है ब्रेड पे। ब्रेड की कटिंग करने के लिए इस तरह से ऊपर से हमने इसे प्रेस करना है। ठीक हो गया। और अब यहाँ पर मेरे पास नाइफ़ है, नाइफ़ से हमने इसे कट कर लेना है चारों साइडों से। चारों साइडों पर हमने नाइफ़ घुमा लेनी है ताकि ये अच्छी तरह से कट हो जाए। तो ये देखें बहुत ही अच्छी सी इसकी गोल शेप निकल आएगी। और जो ब्रेड बच गई है हम इसे ज़ाया नहीं करेंगे, बल्कि ब्रेड क्रम बना लेंगे इसके, ये जो बच गई है ना इसके। तो ये देखें यहाँ पर कटे हुए ब्रेड की पीसेस मैंने ले लिए हैं और इनके साइडों पर यानी कि किनारों के ऊपर मैं पानी लगा रही हूँ, हल्का हल्का सा, बहुत ज़्यादा गीला नहीं करना हमने, ताकि ये जब हम दूसरे ब्रेड के साथ इसे चिपकाएं पीस को तो ये अच्छी तरह से चिपक जाए, खुले नहीं। ठीक है। अब ये इसी तरह से मैं दूसरे ब्रेड के पीस के ऊपर भी पानी लगा रही हूँ, बिल्कुल हल्का हल्का सा लगाना है। ठीक है। तो दोनों पीसेस के ऊपर पानी लगा लिया है मैंने। अब हम ये ब्रेड लेंगे, दूसरा पीस भी, और इसके बीच में ये मैंने पैटी रख दी है और ऊपर से प्रेस कर रही हूँ मैं, बिल्कुल हल्का सा, बहुत ज़्यादा नहीं कीजिएगा, ब्रेड टूट ना जाए। और ये किनारों के ऊपर पानी लगाया था, तो अब हम इसे बंद कर लेते हैं अच्छी तरह से, अच्छी तरह से सील कर लेंगे इसे। अब पानी लगाने से ब्रेड बहुत ही इजीली सील हो जाती है। ठीक है। इसी तरह से हम सारे पैटीज़ रेडी कर लेंगे। तो यहाँ पर मैंने ब्रेड क्रम लिए हैं और तीन अदद अंडे लिए हैं। अंडों में मैंने हाफ़ टी स्पून सॉल्ट ऐड किया है और इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। एग में सॉल्ट ऐड करने के बाद उसे मैंने अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है। तो अब हम कोटिंग कर लेते हैं पैटी के ऊपर। सबसे पहले हम एग लगा लेंगे अच्छी तरह से चारों तरफ, ताकि कोई भी साइड खाली ना रहे। जब हम ब्रेड क्रम लगाएं तो वो अच्छी तरह से साथ चिपक जाएं। ठीक है। तो ये एग लग गया। अब हम लगा लेते हैं ब्रेड क्रम।
जो साफ़ हाथ होगा उसके साथ लगाएंगे ताकि ब्रेड क्रम्ब हाथ के साथ ना चिपकें। तो ये देखें, इस तरह से दोनों साइडों पर अच्छी तरह से लगा लेंगे। ठीक हो गया। इसी तरह से हम सारी पैटीज़ रेडी करेंगे। तो ये देखिए, यहाँ पर ऑयल गर्म होने के लिए मैंने रख दिया था और अच्छी तरह से गर्म हो गया है। अब एक एक पैटी इसमें ऐड कर लेंगे बिल्कुल आराम से और इसे अच्छी तरह से कुक कर लेंगे, यानी कि अच्छी तरह से हमने इसे फ्राई करना है ताकि दोनों साइड से अच्छा सा गोल्डन कलर आ जाए और फ्लेम हमने यहाँ पर मीडियम रखना है। तो ये देखें, हमारी पैटीज़ फ्राई हो चुकी हैं बहुत ही अच्छी तरह से और बहुत ही अच्छा सा गोल्डन कलर आ गया है। अब मैं एक एक करके इन्हें निकाल लूँगी और डिश आउट कर लूँगी। ऊपर से बहुत ही ज़्यादा ये क्रिस्पी तैयार हुई हैं। तो जी व्यूअर्स, ये रही आज की बहुत ही tasty crispy chicken bread patties. बहुत ही टेस्टी बनती हैं और बनाना भी बहुत ही आसान है। ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा आपकी चिकन पैटीज़ कैसी बनी है। एक और नई रेसिपी के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर होंगी। मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा और वीडियो को शेयर कीजिएगा, इससे मुझे मोटिवेशन मिलती है ताकि मैं और नई नई वीडियो बनाकर आपके साथ शेयर करूँ। अल्लाह हाफिज़।